शिक्षार्थियों नमस्कार। NIOS के स्टूडियो में मैं डॉक्टर श्वेता द्विवेदी आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम कोर्स कोड 509 के प्रकरण भूगोल, इसके Sampratyy, Uddeshy aur Prarambhik Sthar पर इसके स्थान के विषय में बात करेंगे। इसमें हम सबसे पहले देखेंगे कि भूगोल का अर्थ क्या है। इसके पश्चात हम भूगोल की परिभाषाओं पर बात करेंगे, हम भूगोल की विशेषता पर बात करेंगे। इसके पश्चात उच्च प्राथमिक स्तर पर पाठ्यक्रम में भूगोल किस रूप में है इस पर बात करेंगे। तत्पश्चात हम भूगोल के अंतर्गत पढ़ाए जाने वाले जो विभिन्न पाठ्य बिंदु हैं उन पर बात करेंगे और अंत में प्रारंभिक स्तर पर भूगोल का क्या स्थान है हम इसकी बात करेंगे। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भूगोल जो शब्द है वह दो शब्दों से मिलकर बना है। इसमें पहला शब्द है भू, जिसका अर्थ होता है पृथ्वी, और गोल, जिसका कि अर्थ गोल से है, जो हम जानते हैं। यदि हम ज्योग्राफी शब्द को देखें तो यह दो शब्दों जियो और ग्राफी से मिलकर बना है, जो मूलतः ग्रीक भाषा के शब्द से बना हुआ है। इस ग्रीक भाषा के शब्द में जियो का अर्थ होता है पृथ्वी और ग्राफोस का अर्थ होता है वर्णन करना। तो इस प्रकार से हम भूगोल के अगर शाब्दिक अर्थ को देखें तो भूगोल का आशय उस शास्त्र से है जो पृथ्वी के धरातलीय सतहों का वर्णन करता है, अर्थात इस पृथ्वी का वर्णन करता है। यदि हम भूगोल शब्द की उत्पत्ति के बारे में देखें तो इस भूगोल शब्द का प्रथम प्रयोग जो यूनान के विद्वान हैं इरेटोस्थनीज, उन्होंने तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में भूगोल शब्द का प्रयोग किया था और भूगोल को धरातल के एक विशिष्ट विज्ञान के रूप में मान्यता दी थी। और उनके पश्चात हेरोडोटस तथा रोमन विद्वान स्ट्रैबो और उनके साथ टॉलमी ने भूगोल को एक निश्चित स्वरूप प्रदान किया। अब हम बात करें भूगोल की परिभाषाओं के बारे में, तो भूगोल की परिभाषाओं के क्रम में हम सबसे पहले जो परिभाषा देखते हैं वह रिटर हैं। और रिटर ने भूगोल को परिभाषित करते हुए कहा है कि भूगोल में पृथ्वी तल का अध्ययन किया जाता है जो कि मानव का निवास गृह है, यानी ये जो मानव और पृथ्वी के जो संबंध हैं उसके संदर्भ में भूगोल को परिभाषित किया है। इसी प्रकार जो ग्रीक के विद्वान टॉलमी हैं और उनकी यह परिभाषा बहुत ही प्रसिद्ध है कि उन्होंने भूगोल को परिभाषित करते हुए कहा है कि भूगोल वह आभामय विज्ञान है जो पृथ्वी की झलक स्वर्ग में देखता है।
इस क्रम में हम स्ट्रैबो की परिभाषा देखते हैं और स्ट्रैबो ने बहुत ही विस्तार से भूगोल को परिभाषित किया है। वह भूगोल को परिभाषित करते हुए कहते हैं कि भूगोल एक स्वतंत्र विषय है जिसका उद्देश्य लोगों को इस विश्व का, आकाशीय पिंडों का, स्थल, महासागर, जीव जंतुओं, वनस्पतियों, फलों तथा भूधरातल के क्षेत्रों में देखी जाने वाली प्रत्येक अन्य वस्तु का ज्ञान प्राप्त कराना है। तो इस प्रकार से हम भूगोल को परिभाषित करते हुए यह कह सकते हैं कि भूगोल विस्तृत पैमाने पर सभी भौतिक व मानवीय तथ्यों की अंतरक्रियाओं से उत्पन्न स्थल रूपों का अध्ययन करता है। भूगोल यह बताता है कि कैसे, क्यों और कहाँ मानवीय और प्राकृतिक क्रियाकलापों का उद्भव होता है और कैसे ये जो सभी क्रियाकलाप हैं वह एक दूसरे से अंतर संबंधित हैं। अब हम बात करते हैं भूगोल की विशेषता के बारे में कि भूगोल किस प्रकार का विषय है, भूगोल के अंतर्गत हम क्या करते हैं। तो भूगोल की सतह पर जो विविधताएँ इसके भौतिक पर्यावरण के साथ-साथ सांस्कृतिक पर्यावरण में भी विविधता लाते हैं और भूगोल का अध्ययन करते हुए हम पाते हैं कि भूगोल में अध्ययन किए जाने वाले जो कुछ परिदृश्य हैं वह अन्य जो परिदृश्य हैं उनके समान हैं और कुछ जो परिदृश्य हैं वह अन्य परिदृश्यों से अलग हुए हैं और ये जो परिदृश्य हैं वो स्थान के हिसाब से बदलते रहते हैं, स्थान के अनुसार परिवर्तित होते रहते हैं। दूसरे शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि क्षेत्र के आधार पर स्थलाकृति, जलवायु, मिट्टी, वनस्पति, प्राकृतिक और मानवीय संसाधनों तथा संस्कृति में परिवर्तन होता रहता है। और इस प्रकार से हम कह सकते हैं भूगोल की विशेषता के संबंध में कि भूगोल क्षेत्रीय विभेदीकरण का अध्ययन है। इसके अलावा जो हम भूगोल के माध्यम से दो या इससे अधिक परिदृश्यों के बीच औपचारिक संबंधों का पता लगाने का प्रयास करते हैं, तो भूगोल में अन्य कारकों के साथ-साथ उन संबंधों का अध्ययन भी किया जाता है जो विभिन्नता के कारक हैं। हम उदाहरण के तौर पर देखें तो जनसंख्या घनत्व में विभिन्न स्थानों पर हम अंतर देख सकते हैं। दो स्थान की जनसंख्या जो है वह समान नहीं है। अगर हम जनसंख्या की भारत में ही तुलना करें तो जो हमारा पश्चिमी बंगाल है वहाँ से की जनसंख्या से जो हमारे पहाड़ी क्षेत्र हैं हमारे देश में उनकी जनसंख्या में अंतर देखा जा सकता है। तो जनसंख्या की जो जो सघनता है, इस सघनता में जो विभिन्नता है एक परिदृश्य के रूप में जो भौतिक लक्षण है हमारे जलवायु, मिट्टी, प्राकृतिक वनस्पति, जो हमारे वहाँ पे खनिज संसाधन उपलब्ध हैं उनकी उपलब्धता के आधार पर, वहाँ कौन सा धर्म है उस धर्म के आधार पर, वहाँ की संस्कृति कैसी है उस संस्कृति के आधार पर और लोगों की शैक्षिक स्तर की उपलब्धि के आधार पर यह जो जनसंख्या की सघनता में विभिन्नता है वह उस पर आधारित होती है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो भूगोल है वह कार्य कारण या कारण प्रभाव के संबंधों का अध्ययन करता है। साथ ही हम भूगोल में कारणों को पहचानने का प्रयास करते हैं। भूगोलवेत्ता के द्वारा परिदृश्यों की व्याख्या कारण और परिणाम के संबंधों में की जाती है और मात्र यह अर्थ निर्धारण में ही सहायता नहीं करती, बल्कि भूगोल के माध्यम से हम पूर्वानुमान भी लगा सकते हैं। हम सभी जानते हैं कि यह जो संसार है वह गतिशील है, वह परिवर्तनशील है और चाहे वह भौगोलिक दृश्य हो, भौतिक दृश्य हो या वह कोई मानवीय परिदृश्य हो, यह दोनों ही परिदृश्य स्थिर नहीं है, बल्कि इनमें सतत रूप से परिवर्तन होता रहता है और यह गतिशील हैं। यह जो बदलाव की जो गति है, यह गति कभी तीव्र हो सकती है कुछ परिप्रेक्ष्य में, कुछ जगहों पर यह गति जो है मंद हो सकती है, लेकिन कोई भी जो परिदृश्य है वह एक लंबे समय तक एक जैसा नहीं बना रहता है। और इस गतिशीलता और परिवर्तनशीलता का जो कारण है वो पृथ्वी का नित्य का परिवर्तन है। जो पृथ्वी है वह नित्य परिवर्तित होती रहती है और जो मानव है वह पृथ्वी के साथ अपनी कुछ अंतःक्रियाएं करता रहता है। तो पृथ्वी की गतिशीलता और सक्रिय मानवीय संबंधों के आधार पर जो यह जो परिवर्तन है वह देखने को मिलता है। हमारी जो प्रकृति है वह मानव जो है उसके विभिन्न, उसके जीवन के जो विभिन्न पहलू हैं उनको प्रभावित करती रहती है और इस चीज़ का प्रभाव जो है, जो मानव भोजन के रूप में क्या लेता है, मानव के भोजन पर, उसके वस्त्र पर, वह कहाँ रहता है, उसका आवास कहाँ है, उस पर, उसके व्यवसाय पर हम देख सकते हैं। साथ ही मानवीय सत्ता जो है अनुकूलन और आधुनिकीकरण के माध्यम से प्रकृति का सामना करती है। इस प्रकार यह वैशिष्ट्य भूगोल के दूसरे पहलू हैं और इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो भूगोल है वह मानवीय सत्ता उनके पर्यावरण के बीच के अंतःक्रियात्मक संबंधों का अध्ययन है। भूगोल की विशेषता के विषय में हम बात करते हुए ये कह सकते हैं कि जो भूगोल है वह परिदृश्यों के संबंध में क्या, कहाँ और कैसे का अध्ययन करता है। इसके साथ ही भूगोल के अंतर्गत किसी स्थान की विशेषता का अध्ययन उसके भौतिक और मानवीय पहलुओं के संदर्भ में किया जाता है। और जो हमारे भूगोल के अध्ययन क्षेत्र हैं उसमें जो मुख्य हैं वह स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल और जैवमंडल, और हम इनका परस्पर भूगोल के अंतर्गत अध्ययन करते हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो भूगोल है वह मानवीय ज्ञान को बढ़ाने में, मानवीय ज्ञान की वृद्धि में तीन प्रकार से सहायता करता है। इसमें जो पहला है कि विज्ञान से प्राप्त तथ्यों का विवेचन करके मानवीय वासस्थान के रूप में पृथ्वी का अध्ययन करना।
दूसरा, अन्य विज्ञानों के द्वारा विकसित धारणाओं में अंतर्निहित तथ्य की परीक्षा का अवसर देता है, क्योंकि भूगोल उन धारणाओं का स्थान विशेष पर प्रयोग कर सकता है। इसके साथ ही भूगोल सार्वजनिक अथवा निजी नीतियों के निर्धारण में अपनी विश रिपीट, साथ ही भूगोल सार्वजनिक अथवा निजी नीतियों के निर्धारण में अपनी विशिष्ट पृष्ठभूमि प्रदान करता है, जिसके आधार पर समस्याओं का स्पष्टीकरण सुविधाजनक हो जाता है। अब हम बात करते हैं कि उच्च प्राथमिक स्तर पर जो पाठ्यक्रम है उसमें भूगोल का क्या प्रयोजन है। हम सभी जानते हैं कि सामाजिक अध्ययन विषय विद्यालयी शिक्षा का अभिन्न भाग है और यह जो विषय है यह देश के में हर जगह पे, हर विद्यालय में, हर प्रदेश में पढ़ाया जाता है। उच्च प्राथमिक स्तर पर सामाजिक अध्ययन विषय के अंतर्गत हम जिन विषयों को शामिल करते हैं उसमें हम इतिहास को लेते हैं, भूगोल को शामिल करते हैं, नागरिक शास्त्र, अर्थशास्त्र और समाजशास्त्र को हम सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत या सामाजिक अध्ययन हम कह लें, सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत शामिल करते हैं। यद्यपि सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत पाठ्यक्रम में जो ये विषय शामिल किए जाते हैं इसमें देश भर में कोई अंतर नहीं है। हर राज्य में, हर जगह पे हमारे सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत इन्हीं विषयों को शामिल किया जाता है। लेकिन बोर्ड के आधार पर या विद्यालयों के आधार पर जो सामाजिक अध्ययन विषय की जो पाठ्य पुस्तकें हैं उनमें हम बहुत ही अंतर देख सकते हैं। यह संभव है कि कुछ राज्यों में या कुछ विद्यालयों में सामाजिक अध्ययन के लिए मात्र एक ही पाठ्यपुस्तक हो और जिसमें इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र से कुछ निश्चित पाठ हों और वहीं पर ऐसा हो सकता है कि जो दूसरे पाठ्यक्रम हैं या दूसरे बोर्ड हैं या दूसरे विद्यालय हैं उनमें इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र या राजनीति शास्त्र के लिए अलग-अलग पुस्तकें हों। जैसा कि हम एनसीईआरटी के पाठ्यक्रम में देख सकते हैं कि सामाजिक जो अध्ययन है उसके अंतर्गत अलग-अलग पुस्तकें जो हैं वो उच्च प्राथमिक स्तर पर शामिल की गई हैं। यदि हम उदाहरण के रूप में देखें तो हम एनसीईआरटी की कक्षा सात के सामाजिक अध्ययन के पाठ्यपुस्तक का उदाहरण ले सकते हैं। हम देखेंगे कक्षा सात की पाठ्यपुस्तक में इतिहास के अध्ययन के लिए जो पाठ्यपुस्तक है उसका नाम हमारा अतीत है। समाजशास्त्र और राजनीति शास्त्र के लिए सामाजिक और राजनीतिक जीवन है और भूगोल के लिए हमारा पर्यावरण पाठ्यपुस्तक है। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि सामाजिक अध्ययन के लिए कक्षा सात में तीन अलग-अलग पाठ्यपुस्तकें शामिल की गई हैं। वहीं पर अगर हम यूपी बोर्ड में देखें तो कक्षा सात के लिए इतिहास और राजनीति शास्त्र जो है वह एक पाठ्यपुस्तक में है, जिसका नाम हमारा इतिहास और नागरिक शास्त्र है। और वहीं पर भूगोल के लिए पृथ्वी और हमारा जीवन पाठ्यपुस्तक है, यानी कि कुल दो पाठ्यपुस्तकें पाठ्यक्रम में शामिल की गई हैं। ऐसा हो सकता है कि सामाजिक अध्ययन के लिए कुछ राज्यों में या कुछ स्थानों पर मात्र एक ही पाठ्यपुस्तक हो। तो इस प्रकार से पाठ्यपुस्तकों में अंतर देखा जा सकता है, जो हमारे नंबर जो हैं पाठ्यपुस्तक की, जो वो अलग-अलग हो सकती हैं। तो इसमें यह हो सकता है कि जहाँ मात्र एक पाठ्यपुस्तक हो और उसी में इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र और समाजशास्त्र के पाठों को सम्मिलित किया गया हो, वहाँ पर प्रत्येक विषय की जो सीमाएँ हैं वो आसानी से दृश्य नहीं हैं और इन विषयों से लिए गए विषय वस्तु निश्चित सामाजिक परिदृश्य और प्रक्रियाओं के अध्ययन के लिए आपस में घुल मिल गए हैं। यानी कि राजनीति शास्त्र में अर्थशास्त्र भी आ जाता है, समाजशास्त्र में ये जो हमारे जो ये इनकी सीमाएँ हैं, यह सीमाएँ जो हैं बहुत ही स्पष्ट नहीं हैं। अब हम बात करते हैं कि भूगोल के अंतर्गत पाठ्यक्रम में हम कौन-कौन सी चीज़ों को, कौन-कौन से पाठ्य बिंदुओं को विद्यालय स्तर पे शामिल करते हैं, उनको पढ़ाते हैं। तो इस पाठ्यक्रम में भूगोल में हम पृथ्वी को, सौरमंडल और उसकी प्रणाली को, वायुमंडल, जलमंडल, स्थलमंडल, भूसतह, जलवायु, मौसम, प्राकृतिक एवं मानवीय संसाधन, क्षेत्रों, देशों और महाद्वीपों, आर्थिक गतिविधियों, वहाँ के लोगों के द्वारा की जाई कृषि, उद्योगों, परिवहन, संचार और जो विविध वैश्विक मुद्दे हैं और आजकल जो आ, हमारे ऊपर जो संकट हैं उनका अध्ययन, जैसे जलवायु परिवर्तन, वैश्विक तापन जिसे हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, मरुस्थलीकरण, अल नीनो, जल संसाधनों, प्राकृतिक आपदाओं, गरीबी, बेरोजगारी और पर्यावरण क्षति जैसी समस्याओं को शामिल किया गया है। अब यहाँ पे एक प्रश्न होता है कि हम विद्यालय स्तर पर भूगोल को पाठ्यक्रम में क्यों पढ़ाएं, इसको शामिल किए जाने का प्रयोजन क्या है, भूगोल को विद्यालय के स्तर पर पढ़ाया क्यों जाता है और हमें इस विषय को पढ़ाना क्यों चाहिए। और भूगोल के पाठ्यक्रम के अंतर्गत जिन बिंदुओं को हमने सम्मिलित किया गया है उन बिंदुओं को पाठ्यक्रम में सम्मिलित करने के क्या उद्देश्य हैं। भूगोल को पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया जाने के पीछे जो सबसे बड़ा तर्क है वह तर्क यह है कि जो मनुष्य है वो पृथ्वी का सबसे अधिक विवेकशील प्राणी है, जिसे हम होमोसेपियंस के रूप में जानते हैं। और वह जो मनुष्य है वह अपने और अन्य प्रकार के जीवों के निवास स्थल के रूप में पृथ्वी के बारे में जानने के लिए उत्सुक है, वह जिज्ञासु है। भूगोल के अध्ययन के द्वारा हम पृथ्वी और इसकी प्रणालियों के विषय में गहरी समझ प्राप्त करते हैं।
साथ ही भूगोल के अध्ययन के माध्यम से जो विद्यार्थी हैं वो पृथ्वी को कौन-कौन से मुद्दे प्रभावित करते हैं या पृथ्वी के कौन-कौन से मुद्दे हमें प्रभावित करते हैं, इस तरह से उनको समझने के लिए तैयार होते हैं। इसके साथ ही भूगोल का जो ज्ञान है वह विद्यार्थियों को स्थानीय, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय या वैश्विक स्तर के राजनीतिक मुद्दों को समझने और उनकी आलोचना कर सकने की समझ देता है। साथ ही भूगोल के अध्ययन के माध्यम से विद्यार्थी पृथ्वी एवं मानव के बीच जो अन्योन्याश्रित संबंध है उसको समझ पाते हैं। साथ ही विद्यार्थी यह जान पाते हैं कि जो हमारा जीवन है वह कई प्रकार से हमारे परिवेश से प्रभावित होता है। साथ ही भूगोल का प्रकृति के साथ संबंध के साथ-साथ पर्यावरण का हमारे जीवन में क्या महत्व है, इसके विषय में भूगोल हमको ज्ञान देता है। अपने आप को बनाए रखने में मनुष्य जो है आसपास के क्षेत्रों में जो भी संसाधन मौजूद हैं, जो उपलब्ध हैं, उन पर निर्भर होने को प्रवृत्त हो रहा है। हमें इन प्राकृतिक एवं मानवीय संसाधनों के वितरण को जानना जरूरी है, तभी हम अपना विकास कर सकते हैं, जिसे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं। इस क्रम में हमें क्षेत्र, राज्य और देश को वैश्विक संदर्भ में जानना आवश्यक है। हमें संवहनीय विकास के लिए विविध क्षेत्रों और देशों की अंतर्निर्भरता को समझना बेहद ही ज़रूरी है। भूगोल एक विषय के रूप में अंतर्राष्ट्रीय एवं वैश्विक समझ के साथ-साथ हमारे दैनिक जीवन के लगभग जो प्रत्येक निर्णय हैं उनमें एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जैसे आपदा प्रबंधन हो गया या वस्तुओं के लिए कोई उचित बाजार चुनना हुआ कि किसी वस्तु के लिए कौन सा बाजार है वो सर्वोचित है। साथ ही जो परिवहन और संचार के साधन हैं उनकी क्या आवश्यकता है, उसके विषय में समझ जो हमको विकसित करनी है। संसाधन संरक्षण के प्रति जो हमें जागरूकता विकसित करने की आवश्यकता है और इन संसाधनों का संरक्षण हम किस तरह से कर सकते हैं, इसके लिए हमें भूगोल को पाठ्यक्रम में शामिल करना आवश्यक है। साथ ही भूगोल जो है हमें विभिन्नताओं का आकलन करने और लंबे समय में ऐसी विभिन्नताओं को उत्पन्न करने वाले कारकों को जांचने और अंतरिक्ष की जानकारी से सुसज्जित करता है। अतः सामाजिक विज्ञान के महत्वपूर्ण घटक के रूप में विद्यालयीय स्तर पर भूगोल का अध्ययन करना आवश्यक है। हम जानते हैं और कि भूगोल जो है एक अंतर्विषयी या अंतरशास्त्रीय विज्ञान है, जिसका मूल उद्देश्य पृथ्वी के तल पर स्थित भौतिक एवं मानवीय तथ्यों का अध्ययन करना है।
भूगोल भूतल का अध्ययन एवं विश्लेषण मानव के संसार के रूप में करता है। भूतल पर विद्यमान पर्यावरण की दशा तथा मनुष्य के मध्य होने वाली क्रिया प्रतिक्रिया और इससे उत्पन्न विषय की व्याख्या करना भूगोल का लक्ष्य है। इसमें प्राकृतिक तथ्यों एवं घटनाओं का अध्ययन मात्र यथार्थ रूप में ही नहीं, बल्कि मानव का कल्याण किस प्रकार से हो सके इस उद्देश्य से किया जाता है। अब हम बात करते हैं कि प्रारंभिक स्तर पर भूगोल का क्या स्थान है। तो प्रारंभिक स्तर को हम दो भागों में बांटते हैं। पहला जो है प्राथमिक स्तर और दूसरा जो है उच्च प्राथमिक स्तर। प्राथमिक स्तर या निम्न प्राथमिक स्तर जिसे हम कह देते हैं, उसे कक्षा एक से पाँच तक की कक्षाओं को हम उसमें शामिल करते हैं और वहीं पर उच्च प्राथमिक स्तर पर कक्षा से रिपीट और वहीं पर उच्च प्राथमिक स्तर पर कक्षा छः से कक्षा आठ तक की कक्षाएँ जो हैं वो शामिल की जाती हैं। कक्षा एक से लेकर कक्षा पाँच तक भूगोल पर्यावरण अध्ययन का भाग होता है। उसमें भी कक्षा एक और दो पे उसे भाषा और गणित के साथ सम्मिलित कर लेते हैं और तीन से पाँच तक पर्यावरण अध्ययन में होता है। अतः हम जब प्रारंभिक स्तर पर भूगोल के स्थान की बात करेंगे आज, तो कक्षा छः से कक्षा आठ के संदर्भ में हम करेंगे। जैसा अभी मैंने कहा कि कक्षा जो प्राथमिक कक्षा है उसमें एक और दो में भूगोल जो है भाषा और गणित में पढ़ाया जाता है और तीन से पाँच तक इसे पर्यावरण विज्ञान में पढ़ाया जाता है। और भूगोल को प्राथमिक स्तर पर स्थान देने की बात करें तो यह बच्चे को उनके आसपास के स्थान की जानकारी देने से हम भूगोल की शुरुआत करते हैं। और प्राथमिक स्तर पर जो भूगोल से संबंधित पूर्व प्राथमिक स्तर पर जो दिया गया ज्ञान है उसी ज्ञान को क्रमशः विकसित करना चाहिए और किसी भी प्रकार का आकस्मिक परिवर्तन पाठ्यक्रम में नहीं होना चाहिए। अब हम बात करें उच्च प्राथमिक स्तर की, तो उच्च प्राथमिक स्तर के जो विद्यार्थी हैं उनकी शारीरिक और मानसिक शक्तियाँ अधिक परिपक्व और स्थायी हो जाती हैं। इस संसार के प्रति बालक की रुचि, उनका कौतूहल और भी बढ़ जाता है। विद्यार्थियों में अनुसंधान करने की जो ये प्रवृत्ति है वह तेज हो जाती है। विद्यार्थी वस्तुओं के विषय में जानकारी को एकत्रित करने में रुचि लेने लगता है। विद्यार्थियों में निरीक्षण करने की शक्ति भी बढ़ जाती है और वह प्रत्येक वस्तु को सही सही समझने की कोशिश करता है। बालक हर एक वस्तु को बहुत ही ध्यान से देखता है और उसको समझने की कोशिश करता है। इस क्रम में विद्यार्थी के स्मरण शक्ति में वृद्धि होती है और उसका मस्तिष्क जो है वह वस्तुओं को शीघ्र ग्रहण करने लगता है।
इस समय वस्तुओं तथा अनुभव को एकत्रित करने में विद्यार्थी जो हैं वो लगे रहते हैं। प्रारंभिक अवस्था में अभिव्यक्त एकत्रित किए हुए विचारों को विद्यार्थी क्रम में रखने तथा विश्लेषण करने में अपनी बुद्धि का उपयोग करने लगते हैं। जो विद्यार्थी हैं इस समय कार्य कारण संबंधों को समझ पाते हैं और उनकी ज्ञान प्राप्त करने की जो भाषा है उसमें शीघ्र वृद्धि हो जाती है। उनको संसार की विशालता, विभिन्नता तथा सौंदर्य के विषय में जानने की भावना होती है। तो इसमें अध्यापक को चाहिए कि भूगोल के विषय के माध्यम से वह कौतूहल की जो भावना है उसको उत्साहित कर छात्रों में आध्यात्मिक तथा नैतिक शक्तियों का भी विकास करें। अगर हम राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा को देखें तो उसमें भी भूगोल के उद्देश्य कुछ दिए गए हैं और जिनके आधार पर ही हमें उच्च प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों का जो पाठ्यक्रम क्या होना चाहिए उसको निर्धारित करना चाहिए। तो आइए इसमें हम उद्देश्यों को पहले देख लेते हैं। पहला जो उद्देश्य है, मानव जाति के निवास और जीवन के अन्य रूपों के रूप में विद्यार्थियों में पृथ्वी के संबंध में समझ विकसित करना। विद्यार्थियों को वैश्विक संदर्भ में उनके क्षेत्र, राज्य और देश के संबंध में अध्ययन करने का अवसर देना। विद्यार्थियों को आर्थिक संसाधनों के वैश्विक वितरण और वैश्वीकरण की चल रही प्रक्रिया से परिचित कराना। विभिन्न क्षेत्रों और देशों के परस्पर निर्भरता की समझ को बढ़ावा देना। तो हम राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा के आधार पर और उच्च प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों के शारीरिक, मानसिक एवं संवेगात्मक विकास को ध्यान में रखते हुए जिन बिंदुओं को पाठ्यक्रम में शामिल करना चाहिए वो इस प्रकार से हैं। इसमें सबसे पहले गृह प्रदेश का व्यापक अध्ययन शामिल किया जाना चाहिए। इसमें स्थानीय क्षेत्र की जलवायु, वनस्पति की प्रकृति, जनसंख्या, सामाजिक तथा सांस्कृतिक परिचय, आर्थिक क्रिया परिचय, कृषि, उद्योग, व्यापार, आवागमन, परिवहन सुविधाएँ और यातायात के प्रमुख साधन एवं मार्गों को लेना चाहिए। साथ ही जो विश्व के प्रमुख देश हैं उनके बारे में जानकारी दी जानी चाहिए। महाद्वीपों के बाद इस स्तर पर प्रमुख जो देश हैं उनकी जानकारी दी जा सकती है, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका हो गया, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस आदि जो देश हैं उनका जो भौगोलिक परिचय है, उनके जलवायु के बारे में उसका ज्ञान देना चाहिए। वहाँ के प्रमुख जो उद्योग धंधे हैं और आर्थिक क्रियाएं हैं उनका ज्ञान दिया जा सकता है। साथ ही जो एशिया के प्रमुख देश हैं जैसे चीन, Japan, Myanmar, Thailand, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh और जो अरब देश हैं, साथ ही अफगानिस्तान, इनका जो है भौगोलिक परिचय, एशिया महाद्वीप में भारत की क्या स्थिति है और अन्य देशों के मध्य यातायात तथा परिवहन के साधन तथा सुविधाएँ क्या हैं, इसकी हम जानकारी इस स्तर पर दे सकते हैं। साथ ही विश्व की जो प्रमुख समस्याएँ हैं उनके बारे में हम विद्यार्थियों को जानकारी दे सकते हैं। और जैसा हमने बात किया कि इसमें जलवायु परिवर्तन, वैश्विक तापन, मरुस्थलीकरण, इन सारी चीज़ों की जानकारी विद्यार्थियों को दी जा सकती है। साथ ही इस क्रम में हम संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में भी विद्यार्थियों को जानकारी दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं कक्षा छः, सात और आठ पर। तो कक्षा छः में हम गृह प्रदेश के अध्ययन को ले सकते हैं। इसमें गृह प्रदेश की स्थिति, प्राकृतिक वनस्पति, जलवायु, वर्षा, पवन, मुख्य उपज, अन्य उत्पादन, सांस्कृतिक परिचय, वहाँ पे के जो मेले और समारोह हैं, इनका अध्ययन किया जा सकता है। इसके साथ ही हम भारत के भूगोल को ले सकते हैं। इसमें भारत की स्थिति और विस्तार, प्राकृतिक विभाजन, ऋतु एवं मौसम, जलवायु, वनस्पति, सिंचाई के साधन, आवागमन के साधन, कृषि तथा अन्य उत्पादन, जनसंख्या, खनिज संपत्ति, व्यापार एवं उद्योग धंधे, साथ ही अन्वेषण कथाओं को हम रख सकते हैं। प्रायोगिक कार्य भी बहुत ही इसमें महत्वपूर्ण है और इसमें हम भारत का रंगीन जो मानचित्र है उसका अंकन, दिशा, दूरी, नदी, पर्वत, तटीय क्षेत्र आदि का प्रदर्शन, ग्लोब का अध्ययन और मौसम निरीक्षण आदि को हम इसके अंतर्गत शामिल कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कक्षा सात की। इसमें हम एशिया का भूगोल ले सकते हैं। इसमें एशिया महाद्वीप की स्थिति जो कि भारत के संदर्भ में होगा उसको ले सकते हैं। धरातल, जलवायु, क्षेत्रफल, वनस्पति, महासागर और जनसंख्या को ले सकते हैं। इसके साथ प्राकृतिक भूगोल के अंतर्गत हम पृथ्वी की दैनिक तथा वार्षिक गतियों, पर्वत तथा अन्य स्थलाकृतियों, अक्षांश देशांतर का ज्ञान और उसका उपयोग, समय, अंतर्राष्ट्रीय समय रेखा, विभिन्न प्रकार के वन, मिट्टी, प्रमुख खाद्य तथा अखाद्य फसल, खनिजों का उत्पादन, वितरण एवं प्रयोग को लेते हैं। प्रायोगिक कार्यों में हम मौसम निरीक्षण, रिकॉर्डिंग, एशिया का रंगीन मानचित्रांकन तथा वितरण, मानचित्र तैयार करना को रख सकते हैं। अंत में हम बात करते हैं कक्षा आठ की। कक्षा आठ में प्राकृतिक भूगोल के अंतर्गत हम सौर मंडल के विषय में जानकारी दे सकते हैं। इसके साथ ही वायुमंडल का ज्ञान, पर्वत, पठार, मैदान की उत्पत्ति, जलमंडल परिचय तथा समुद्री धाराएं, भूकंप, ज्वालामुखी उद्भेदन, नदी, पवन एवं हिमवाह द्वारा निर्मित स्थलाकृतियाँ, भूगर्भीय परिवर्तनकारी शक्तियों से विद्यार्थियों को परिचित करा सकते हैं। विश्व भूगोल का परिचय हम दे सकते हैं और इसके अंतर्गत हम स्थलमंडल तथा जलमंडल का वितरण, जलवायु विभाजन, प्राकृतिक वनस्पति, वर्षा, पवन कटिबंध, कृषि उत्पादन, खनिज उत्पादन, यातायात एवं परिवहन, आयात, निर्यात, मुख्य व्यापारिक मार्ग, जनसंख्या, ऐसी सारी चीज़ों का अध्ययन कर सकते हैं। प्रायोगिक कार्य के अंतर्गत विद्यार्थियों को विश्व का मानचित्र बनाना, भौगोलिक तथ्यों को मानचित्र में प्रदर्शित करना, भौगोलिक यात्राएं एवं सर्वेक्षण कार्य, स्थलाकृतिक प्रतिरूप का निर्माण, यह कार्य जो है विद्यार्थियों को कराया जा सकता है। तो इस प्रकार से आज के चर्चा के दौरान हमने भूगोल के अर्थ के बारे में बात की, भूगोल की विभिन्न परिभाषाओं पर बात की, प्रारंभिक स्तर पर भूगोल का क्या प्रयोजन है उसकी बात की, पाठ्य बिंदुओं और भूगोल के स्थान की बात की।
हमने देखा कि भूगोल वह विज्ञान है जो मुख्य रूप से पृथ्वी और मानव के अंतर संबंधों का अध्ययन करता है। पृथ्वी और मानव के संबंधों को समझने हेतु भूगोल का जो ज्ञान है वह प्रारंभ से ही विद्यार्थियों को दिया जाना आवश्यक है। तो आज की चर्चा में बस इतना ही। पुनः अगली चर्चा में मिलेंगे। धन्यवाद।